स्टूडेंट्स वेलकम बैक आज के इस वीडियो लेक्चर में हम बात करने जा रहे हैं फिल इन द ब्लैंक्स की, खाली स्थान भरना है। और ये हमारे जो क्वेश्चंस हैं, ये हमारे टेंसेस पर आधारित हैं और वह भी केवल प्रेजेंट एंड डेफिनेट का, पॉजिटिव, नेगेटिव, इंटरोगेटिव और इंटरो Negative sentence, interrogative negative का यूज करके इसको फिल करना है। स्टूडेंट्स, प्रेजेंट एंड डेफिनेट टेंस को मैंने कई पार्ट्स में बेहतर ढंग से पढ़ा दिया है। यदि अब तक मेरा वह वीडियो नहीं देखे हैं आप तो आप पहले देख लें, फिर आप इस एक्सरसाइज को सॉल्व कीजिएगा, क्योंकि मैं एक जो है वो पढ़ा दिया हूँ प्रेजेंट एंड डेफिनेट कंप्लीट, तो उससे संबंधित जो आपके टेक्स्ट बुक में जो एक्सरसाइज दिया गया है मैं उसे सॉल्व करा रहा हूँ। ये मेरे पास राजीव प्रकाशन की टेक्स्ट बुक है जो आप जो है अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। और यह टेंसेज वाले चैप्टर में सबसे जो पहला हमारा एक्सरसाइज है वह दिया है। देखें लिखा है फिल इन द ब्लैंक्स, खाली स्थान भरिए, रिक्त स्थान भरिए, with the correct form the verbs, क्रियाओं का सही हुए, क्रियाओं का जो सही रूप है उसका प्रयोग करते हुए, गिवन इन द ब्रैकेट्स, जो इस ब्रैकेट में दिए गए हैं, इन द फॉलोइंग सेंटेंसेज, नीचे दिए गए सेंटेंसेज में, यहाँ आगे और भी कुछ लिखा होना चाहिए और यहाँ यह होना चाहिए कि use present and definite tense, present and definite tense का प्रयोग करके। आप यहाँ देखें लिखा है कि correct forms of the verbs, क्रियाओं का सही रूप का चयन करके। तो मैं आपको क्लियर कर दूं कि क्रियाओं का फाइव फॉर्म्स होता है, first form, second form, third form, S and E S form and I N G form. चूंकि इसको भरना है प्रेजेंट एंड डेफिनेट पर, तो प्रेजेंट एंड डेफिनेट में हमारा पॉजिटिव में एस ई एस लगता है, नेगेटिव में डज नॉट डू नॉट के साथ फर्स्ट फॉर्म लगता है, इंट्रोगेटिव में हमारा फर्स्ट फॉर्म लगता है, इंट्रोगेटिव नेगेटिव में फर्स्ट फॉर्म लगता है। तो आपको ये जो आप स्क्रीन पर फिफ्टीन सेंटेंसेस देख रहे हैं, इनको आप देखिए और फाइंड आउट कीजिए कि यह किस में है, पॉजिटिव में है कि नेगेटिव में है, इंटरोगेटिव में है या इंटरोगेटिव नेगेटिव में है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला हमारा है Ram dot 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 to school daily. बहुत इजी है, राम विद्यालय प्रतिदिन, यहाँ लिखा हुआ है गो। तो स्टूडेंट्स इसको केवल प्रेजेंट एंड डेफिनेट टेंस के आधार पर ही इसे फिल करना है, न कि और किसी जो है के आधार पर। तो प्रेजेंट एंड डेफिनेट टेंस में सब्जेक्ट हमारा यदि सिंगुलर होता है तो उसके साथ जो हमारा वर्ब होता है उसमें हम एस एंड ई एस लगा देते हैं। तो यहाँ दिया हुआ है गो, तो राम के साथ गो हम यहाँ जब लिखेंगे तो ये इसमें हम ई एस ऐड कर देंगे। क्यों ई एस ऐड करेंगे? क्योंकि यहाँ ई एस लगा हुआ है, ओ लगा हुआ है, तो राम गोज हो गया। गीता डज नॉट फुट, यहाँ कुक दिया हुआ है, तो डज नॉट के साथ मेन और की फर्स्ट फॉर्म आती है, तो यहाँ जो कुक है यह हमारा कुक ही रहेगा। नेक्स्ट देखें, योर ग्रैंड मदर, आपकी दादी माँ, वाक चलती हैं with the help of a stick, एक छड़ी की मदद से। तो यहाँ वाक है, योर ग्रैंड मदर है, सिंगुलर सब्जेक्ट है, तो जो हम भरेंगे यहाँ वाक, इसमें हम क्या करेंगे, एस लगा देंगे। आपको बताया गया है कि O C H X double S और जेड आने पर वर्ब में हम क्या करते हैं, ई एस लगाते हैं। बाकी जो है आएगा तो एस लगाएंगे, के है तो एस लगाए हैं। I never negative हो गया, मैं कभी नहीं, टेल अलाई झूठ बोलता हूँ, आई के साथ हमारा केवल टेल ही होगा। आपको बताया गया है कि आई we you they के साथ हम केवल वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का ही यूज करते हैं। नेक्स्ट देखें, you always, आप हमेशा। अब यू के साथ यहाँ देखें गो दिया है तो यहाँ केवल गो ही रहेगा। अगर सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर होता तो ई एस हो जाता। नेक्स्ट देखें रश्मि सिंह, तो रश्मि हमारा सिंगुलर सब्जेक्ट है तो हम सिंग को लिखेंगे तो इसमें S and E S add करना है तो एस ऐड कर देंगे क्योंकि जी है, तो सिंग्स हो गया। The servant dot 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 milk in the evening, bring लाना, नौकर संध्या काल के समय दूध लाता है तो ब्रिंग लिखेंगे, इसमें हम एस ऐड करेंगे, क्यों, क्योंकि यह सिंगुलर सब्जेक्ट है। माई वॉच डज नॉट, अब यहाँ डज नॉट do not के साथ मेन वर्ब की कौन सी फॉर्म आती है, फर्स्ट फॉर्म, चाहे वो उसके पहले वर्ब हमारा सब्जेक्ट जो है सिंगुलर हो या प्लूरल हो, हम फर्स्ट फॉर्म ही लिखेंगे। तो यहाँ कीप है तो आप केवल कीप ही लिखेंगे, केवल कीप हो जाएगा। फायर एंड वाटर बता रहा है आग और पानी एक साथ नहीं मिलते हैं, एक साथ नहीं रहते हैं, तो एग्री है तो एग्री ही रहेगा, क्यों, क्योंकि डू नॉट दिया है तो हम यहाँ एग्री भरेंगे। आपको याद रखना है हमेशा कि डू नॉट और डज नॉट के बाद हमेशा मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही लिखी जाएगी। आपको यहाँ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म ही भरना है और कुछ नहीं आपको फिल करना है। नेक्स्ट देखें two and two make four, दो और दो चार होते हैं तो यहाँ हम क्या करेंगे, मेक भरेंगे। यहाँ एंड से इन दो संख्याओं को जोड़ा गया है। The cow guy, give us milk हमें दूध देती है, तो द काउ सिंगुलर सब्जेक्ट है तो गिव हम लिखेंगे। अब इसमें एस हम क्या करेंगे, ऐड कर देंगे। डॉग्स पहले ही प्लूरल दिया हुआ है, बार्क है तो हम यहाँ बार्क फिल करेंगे, यहाँ प्लूरल है तो एस एस नहीं लगेगा। फॉर्चून भाग्य, तो यह हमारा सिंगुलर है। फेवर है साथ देना, तो हम क्या करेंगे, इसमें एस ऐड कर देंगे। फॉर्चून फेवर्स द ब्रेव, भाग्य बहादुरों का साथ देता है। जो बहादुर हैं, जो वर्क हार्ड करते हैं, भाग्य उन्हीं का साथ देता है। Where do you these days live, रहना। तो यहाँ देखा इंटरोगेटिव है, जब सेंटेंस में डू और डज आया तो वर्ब की हम फर्स्ट फॉर्म ही भरेंगे। तो यहाँ क्या हो जाएगा, लीव। द हज पिलग्रिम्स, आप यहाँ देखा एस लगा हुआ है, प्लूरल है, तो सेल में हम क्या करेंगे, एस एंड ई एस नहीं लगाएंगे, केवल सेल ही रहेगा। हज की जो तीर्थ यात्रा है, जो या हज के तीर्थयात्री हैं वह मक्का के लिए रवाना होंगे, मक्का के लिए जाएंगे। सेल मतलब होता है समुद्री यात्रा, समुद्र के रास्ते से जाने के लिए। तो I hope कि आप इसको बेहतर ढंग से समझ चुके होंगे स्टूडेंट्स। काफ़ी आसान है, आपको सिर्फ यही याद रखना है कि यदि पॉजिटिव होगा तो एस एंड एस लगाएंगे सिंगुलर होने पर, प्लूरल होने पर नहीं लगाएंगे। नेगेटिव होगा तो do not, not के साथ मेन वर्ब की, मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी। यदि नेवर होगा, सिंगुलर होगा तो एस एंड एस लगाएंगे। इंटरोगेटिव में do does होने पर फर्स्ट फॉर्म लगेगा। इंटरोगेटिव नेगेटिव यदि दिया है तो उसके साथ डज, do does दिया है तो वहाँ भी मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म को ही लगाएंगे। नंबर दो देखते हैं। इस एक्सरसाइज को भी आपको प्रेजेंट एंड डेफिनेट के अकॉर्डिंग ही फिल करना है, जैसे आपने इसके पहले वाले को किया है। Does your father before breakfast, breakfast नहीं है ब्रेकफास्ट, क्या आपके पापा नाश्ता के पहले, नाश्ते के पहले सेव करते हैं, दाढ़ी बनाते हैं? तो यहाँ सेव है तो हम क्या करेंगे, सेव ही लिखेंगे। क्यों सेव लिखेंगे? क्योंकि डज they दिया है। सेंटेंस में डज या डू होने पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही लिखी जाएगी। नेक्स्ट लिखा है who you history, teach दिया हुआ है स्टूडेंट्स, तो यहाँ टीच है तो टीचेज होगा, T E S C H E S, C H है तो ई एस लगाएंगे। अब देखिए क्यों, जब हु दिया होता है, हु के साथ डू या डज अगर नहीं दिया है तो प्रेजेंट एंड डेफिनेट के इंटरोगेटिव में भी हम हु को सिंगुलर सब्जेक्ट मानते हैं और इसके साथ मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का ही यूज होता है और उसमें एस ई एस हम लगा देते हैं। तो who singular subject है तो who teaches you history, तो हु के जो कौन जाता है, who goes, कौन रोता है, who weeps, तो इस तरह से होगा। कौन तुम्हारी मदद करता है, who helps you, ऐसे होगा। When do classes, अब यहाँ देखें do they दिया है तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही रहेगी, तो when do classes begin हो जाएगा, बिगिन यही भर देंगे। ये जरूरी नहीं है कि जो दिया इसको चेंज किया जाए, आप इसको भी लिख सकते हैं। नेक्स्ट देखें the milk man, दूध वाला, ब्रिंग, तो यहाँ हो जाएगा ब्रिंग में हम क्या लगाएंगे, एस लगा देंगे, ब्रिंग्स लगा देंगे क्योंकि दूध वाला सिंगुलर सब्जेक्ट है।
तीसरा फिफ्थ को देखिए, द अर्थ, धरती, अराउंड द सन, सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाती है। तो धरती सिंगुलर सब्जेक्ट है, एक वचन है, तो मूव में क्या करेंगे, एस लगा देंगे तो मूव्स हो जाएगा। वेयर do you live, यहाँ दिया हुआ है तो हम यहाँ लिव को ही लिखेंगे। यहाँ सेंटेंस में डू और डज आने पर, इंट्रोगेटिव होने पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का ही प्रयोग किया जाता है। कैन यू मेंशन, यहाँ मेंशन ही रहेगा। यह हमारा मॉडल से उठा करके दे दिया है, बताना, कैन के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। माय फादर ऑलवेज, मेरे पिता सदैव, माय फादर सिंगुलर सब्जेक्ट तो रीड है, तो रीड में हम एस लगा देंगे, रीड्स पढ़ते हैं द न्यूज़पेपर, समाचार पत्र, इन द मॉर्निंग, मेरे पिता हमेशा सुबह में यानी मॉर्निंग के टाइम में समाचार पत्र यानी अखबार पढ़ते हैं। नेक्स्ट देखा है students, Lata for half an hour daily, Radha sorry Lata प्रतिदिन आधे घंटे क्या करती है, तैरती है। स्विम है एस डब्ल्यू आई एम, तो हम इसमें एस लगा देंगे, स्विम्स हो जाएगा, सिंगुलर सब्जेक्ट है तो एस लगेगा। डॉग्स पहले ही प्लूरल दिया हुआ है, यहाँ बार्क है तो फर्स्ट फॉर्म है तो फर्स्ट फॉर्म ही लिखेंगे। वी प्लूरल है तो यहाँ लिखा है वी प्रैक्टिस टुमारो, यानी हम कल अभ्यास शुरू करते हैं। तो बिगिन है, फर्स्ट फॉर्म है तो बिगिन ही रहेगा क्योंकि we plural है, इसके साथ फर्स्ट फॉर्म आएगा। द सन सूर्य, यहाँ देखें दो ऑप्शन दिया है, राइज सेट, और दो इसमें फिल इन द ब्लैंक से ऊपर और नीचे। द सन राइज तो क्या हो जाएगा, rises, R I S E S singular subject है, rises in the east, and और सेट दिया हुआ है तो क्या हो जाएगा, सेट्स हो जाएगा, सेट्स इन द वेस्ट. सूर्य पूरब में उगता है और पश्चिम में अस्त होता है। आइए थर्टीन को देखते हैं। The sun by day and the moon by night. सूर्य, यहाँ साइन दिया है, सूर्य दिन में चमकता है और चांद रात में। तो सूर्य सिंगुलर सब्जेक्ट है तो एस एच आई एन ई दिया है, हम एस इसमें ऐड कर देंगे। आइए दो अभी इसमें सेंटेंसेज और बचे हैं, उनको भी हम देख लेते हैं। फोर्टीन देखें, ऑल द ट्रेन्स, सभी ट्रेन है। अब ये पहले से ही प्लूरल दिया है, स्टॉप है तो आप यहाँ स्टॉप ही फिल करेंगे, एस एंड एस नहीं लगाना है। नेक्स्ट है rice ten R S a kilo, बता रहा है चा, चावल प्रति रुपए प्रति किलो दस रुपए के हिसाब से बिकता है या उसकी कीमत है। तो यहाँ कॉस्ट दिया है, C O S T cost, तो इसमें हम क्या करेंगे, एस लगा देंगे। तो इस तरह से हमारे यहाँ यह जो है राइस सिंगुलर सब्जेक्ट हुआ तो एस हमारा करके यह कंप्लीट हो गया। स्टूडेंट्स।
ये आप यदि इस वीडियो को एक बार और आप देख लेंगे तो आपका टेंसेस पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। तो I hope कि आपको ये बेहतर ढंग से समझ में आया है और इस प्रकार से आपका यह एक्सरसाइज समाप्त होता है। फिर मैं अगले लेसन में नए लेसन के साथ मौजूद हूँगा। तब तक के लिए गुड बाय।